Hello and welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम कुछ अलग ही जानकारी जानने वाले हैं, जैसे कि सेहत को पूरा करने के लिए चना एक बहुत ही लाजवाब ऑप्शन है, लेकिन आपके लिए ये जानना भी बेहद जरूरी है कि चने खाने का सही तरीका क्या है, तभी आप जल्दी से मिलने वाले सभी फायदे उठा पाएंगे। अंकुरित चने, उबले हुए चने या फिर कच्चे चने, आपके शरीर के लिए कौन से चने अच्छे हैं? वजन कम करना है या वजन बढ़ाना है तो कैसे और किस तरह खाए, ये सब आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। साथ ही और भी काफ़ी सारी बातें जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। चने खाने के फायदे हैं, काफ़ी सारी बातें जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चने खाने से हमारी बॉडी को क्या क्या फायदे मिलते हैं जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर करें। चने खाने के क्या फायदे हैं? जिन लोगों को इनडाइजेशन की प्रॉब्लम है उनके लिए चना काफ़ी यूजफुल है। चने में फाइबर बहुत ज़्यादा होता है और प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाता है। इसके अलावा जो लोग मोटापे से परेशान हैं उन्हें भी अपने डाइट में चना ऐड करना चाहिए। मोटापे की सबसे बड़ी वजह होती है एक्सेसिव हंगर। लोग मोटापा कम करना चाहते हैं लेकिन वो अपनी भूख कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। लेकिन इसमें ग्लिसमिक इंडेक्स कम होता है, जिसकी वजह से आप अपनी भूख को कंट्रोल कर पाते हैं और फिर आप वजन कम करने के लिए आराम से डाइटिंग कर सकते हैं। तो इसलिए आज से ही चने का सेवन जरूर करें। जिन लोगों को हमेशा यंग दिखना है उन्हें अपनी डाइट लिस्ट में चना जरूर शामिल करना चाहिए। चने में कई सारे विटामिन होते हैं जो कोलेजों को बढ़ाकर आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है। और सबसे बड़ी बात है कि चना सूरज की हार्मफुल किरणों से भी आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है। स्किन को अच्छा रखने के लिए भी आप चने का सेवन कर सकते हैं। अब बात करते हैं चना खाने का सही तरीका कौन सा है। वैसे तो चना खाने के कई सारे तरीके हैं, लेकिन अगर आपने जल्दबाजी में सिर्फ चने के फायदे देखकर खाना शुरू कर दिया तो आपको काफ़ी सारी परेशानियां झेलनी पड़ सकती है। इसलिए हर एक तरीके को ध्यान से देखिए और समझिए। सबसे पहले चने को पानी में भिगो के खाना। कई लोगों को ये लगता है कि भीगे चने खाना एक बेस्ट ऑप्शन है और वह लोग ऐसा इसलिए सोचते हैं कि उन्होंने अपने आसपास किसी को भीगे चने खाते देखा होगा। भीगे चने खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। पानी में भीगे चने में कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन जैसे न्यूट्रिशन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है और फैट काफ़ी कम होता है। और इसके अलावा इसमें आपको मिलते हैं फाइबर और कुछ माइक्रो न्यूट्रिशन जैसे कि कॉपर, विटामिन, पॉलिसीज और आयरन, काफ़ी सारी पोषक तत्व मिल रहे हैं। लेकिन आपको ये बात ध्यान में रखनी पड़ेगी कि कच्चे चने में भले ही फाइबर बहुत ज़्यादा मिलता है, लेकिन आपकी बॉडी के लिए उसे डाइजेस्ट करना काफ़ी मुश्किल होता है। अगर आप कच्चे चने खाते हैं तो दो बातें ध्यान में रखें। पहली बात, कच्चे चने बहुत कम मात्रा में खाएं और खाते वक्त ठीक से चबाएं। अगर आप कच्चे चने ठीक से चबाकर खाते हैं तो बॉडी ऑटोमेटिकली उसमें सलाइवा मिक्स कर देती है, जिससे हमारा डाइजेशन सिस्टम उसे आसानी से पचा लेता है। अंकुरित चना। अंकुरित के बारे में काफ़ी लोगों को पता तो है, लेकिन इसका सही प्रक्रिया क्या है यह कोई नहीं जानता। कई लोग इसमें पानी को डाल देते हैं और फिर थोड़ा बहुत अवकरण होने के बाद खा लेते हैं। और दूसरी बात यह है कि अगर आप सही से चने को अंकुरित नहीं करेंगे तो आपकी बॉडी को वह सारे न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाएंगे जो अंकुरित चने में होते हैं। सही से अंकुरन लाने के लिए पहले चने को धोए, फिर 10 घंटे तक पानी में रखें। फिर जब चने अपनी सूखे की साइज में थोड़े बड़े हो जाए तब उसे पानी से बाहर निकाल के एक साफ कपड़ा लेकर चने को ऐसी हालत में 12 से 14 घंटे के लिए छोड़ दे। फिर जब आप उस कपड़े को हटाएंगे तो आपको मिलेगा अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट। कई लोगों के दिमाग में यह सवाल आ रहा होगा कि हमें कौन से चने खाने चाहिए, अंकुरित चने या फिर कच्चे चने। अंकुरित चने के फायदे बहुत ज़्यादा होते हैं। अंकुरित चने में कई सारे पोषक तत्व की मात्रा बढ़ जाती है, जैसे कि एंजाइम, प्रोटीन, विटामिन पर अंकुरित करने के लिए न्यूट्रिएंट्स। उनके जल्दबाजी में कोई डिसीजन मत लेना, आप यकीन नहीं करेंगे। बट अंकुरित चने की एक डार्क साइड भी है। चने ठीक से अंकुरित करने के लिए हमें इसे लंबे समय तक पानी में रखना पड़ता है और इतने लंबे वक्त तक चना पानी में रखने की वजह से इसमें कुछ बैक्टीरिया ग्रो हो जाते हैं। तो अंकुरित चने बच्चे, बूढ़े और गर्भवती महिलाओं को कभी नहीं देना चाहिए, क्योंकि इन लोगों की इम्यूनिटी पावर काफ़ी कमज़ोर होती है। पके हुए चने और अंकुरित चने की कंपैरिजन में अगर हम पके हुए चने की बात करें तो ये हर किसी के लिए काफ़ी हेल्दी होते हैं। जैसे कि अभी बॉडी में ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो सकते, इसके लिए बॉडी को बहुत ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है और अंकुरित चने लंबे वक्त तक पानी में होने की वजह से उसमें बैक्टीरिया का खतरा भी होता है। तो बच्चे, बूढ़े और गर्भवती महिलाओं के लिए ये सेफ नहीं है। लेकिन पके हुए या कहीं उबले हुए चने हर कोई खा सकता है, या फिर पके हुए चने में विटामिन और मिनरल्स थोड़े कम हो जाते हैं, लेकिन बॉडी के लिए पके हुए चने काफ़ी सेफ है और इसलिए बॉडी उसे आराम से डाइजेस्ट कर सकती है। इसके अलावा उबले हुए चने की बायो अवेलेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। उबले हुए चने में प्रोटीन 12% ज़्यादा बेहतर तरीके से बॉडी में अब्जॉर्ब होता है। कच्चे चने का एक और साइड इफेक्ट ये भी है कि उसमें कम्प्लेक्स शुगर बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर आप कच्चे चने एक लिमिट से ज़्यादा खाते हैं तो गैस होने की भी चांसेस है। लेकिन चने उबालने से कम्प्लेक्स शुगर ब्रेकडाउन हो जाता है और फिर आप आराम से खा सकते हैं। अब बात करते हैं चने खाने का सही समय क्या है। अगर पके हुए चने की बात करें तो हमारी बॉडी में आराम से वह डाइजेस्ट हो जाएंगे, इसलिए पके हुए चने आप कभी भी खा सकते हैं। लेकिन अगर आप पके हुए चने सुबह नाश्ते में खाएंगे तो आपकी इससे काफ़ी एनर्जी मिलेगी। लेकिन पानी में भीगे चने बॉडी आराम से नहीं पचा पाते हैं।
इसलिए इसे सुबह खाली पेट खाना चाहिए। सुबह हमारी बॉडी काफ़ी फ्रेश फील करती है, इसलिए उस वक्त हमारा पाचन तंत्र ज़्यादा आसानी से पचा सकता है। तो सुबह आप एक मुट्ठी या फिर 50 ग्राम जितने खा सकते हैं। वज़न कम करना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको एक स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो करनी पड़ती होगी और शायद आपको शाम के वक्त बहुत तेज भूख लगती होगी। अगर ऐसा है तो आप शाम को भुने हुए चने स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं, लेकिन साथ ही इस बात का ख्याल भी रखें कि भुने हुए चने को छिलके के साथ खाना चाहिए, क्योंकि चने के छिलके में ही सबसे ज़्यादा फाइबर होता है। अगर आप वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो आपको उबले हुए चने ही खाने चाहिए। इसके लिए 50 ग्राम जितने चने रात को पानी में भिगो दे। इसके अलावा दोपहर को आप भुने हुए चने गुड़ के साथ खा सकते हैं और इसी तरह भुने हुए चने और गुड़ शाम के नाश्ते में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी बॉडी को काफ़ी हेल्दी बनाता है, पर ऐसा तब होगा जब आप सारी बातें ठीक से समझ के उसे फॉलो करेंगे। अगर आप पहले कभी चने खाते थे या फिर अभी भी खा रहे हैं तो अपना एक्सपीरियंस नीचे कमेंट में ज़रूर शेयर करें। और अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.